दस्तरखान लगा, सालन आया, सालन में क्या था? कद्दू। तो उस्ताद डबाडब कद्दू खा। शागिर्द हैरत से देख रहा है तो कुरमा है, ये तो गोश्त नहीं है, मछली नहीं है, अंडा नहीं, डबाडब क्यों खा रहे? तो शागिर्द ने पूछा कि हुजूर ये तो कुरमा नहीं है, ये तो मछली नहीं है, मुर्गा नहीं है, ये डबाडब कैसे खा रही, तो कद्दू है। कहा मेरे नबी को पसंद था। सुभान। तो शागिर्द बोल पड़ा कि मुझको कद्दू पसंद नहीं। तलवार निकाल करके कहा तौबा करो वरना कत्ल कर डालूंगा, मेरी नबी की पसंद से अपनी पसंद का मुकाबला मत करना।
अल्लाहु अकबर।
तीसरे नमूने को बहुत ध्यान से सुनिएगा, तेजी के साथ निकल जाएगा। हजरत उस्मान सहाबी रसूल है, आशिक रसूल है, कहा या रसूल अल्लाह मेरे यहाँ खाना खा लो, लेकिन मेरी तमन्ना यह है कि आप अपने घर से चलिए, मेरे घर जाकर के खाना खा लो। ठीक है चलते हैं। अल्लाह के रसूल आगे कदम उठा रहे रखते हैं, कदम उठा रहे रखते हैं, कदम उठा रहे रखते हैं, और हज़रत उस्मान डायरी से नोट कर रहे हैं, डायरी में नोट कर रहे हैं। पलट करके अल्लाह के रसूल ने पूछा कि उस्मान क्यों लिखते हो, मेरा कदम जाता है उसको लिखते हो, कदम उठता है लिखते हो, क्यों लिखते हो? या रसूल अल्लाह मेरे घर में इतनी बड़ी हस्ती आई है, मेरी खुशी की इंतहा नहीं है, मैंने उसी वक्त इरादा कर लिया था जब आप अपने घर से चले मेरे घर तक आए, जितने कदम आपके उठे हैं आपकी अजमत में मोहब्बत में उतने गुलाम को आजाद करो।
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
एक बात सुनिए आपकी, इस पैगाम को खत्म कर रहा हूं। जब आप देखेंगे चौदहवीं का चांद आसमान में होगा तो कुत्ते ज्यादा भौंकते हैं। ये कुत्ते किस पर भौंकते हैं? तो चांद पर भौंकते हैं। कुत्ते को अंधेरा पसंद है, रोशनी पसंद नहीं। जैसे चौदहवीं का चांद आता है आसमान में तो ये कुत्ते भौंकने लगते हैं। भौंकते किस पर है? तो चांद पर भौंकते हैं। और चांद है कि वो रफ्तार में चल रहा है, कुत्ते की कोई परवाह नहीं है। अगर नबी की सुन्नत को जिंदा करना है, मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा, तो लोगों के ताने से मत डरो, चांद कुत्ते के भौंकने पर अपनी रफ्तार को नहीं छोड़ता। हम नबी की सुन्नत को उठाने में किसी ताने की कोई परवाह नहीं करेंगे।
नारे तकबीर, नारे तकबीर। Mufti Sadun Najeeb साहब कासमी, mufti sadun najeeb साहब कासमी, उलमाए देवबंद, उलमाए देवबंद।
आखिरी मिसाल पैगाम खत्म कर रहा हूं। एक आदमी ने नबी को ख्वाब में देखा, लिखा फिर भी बदकिस्मत है। एक आदमी ने अपनी आंख से नबी को देखा, फिर भी बदकिस्मत है। एक आदमी ने नबी को ख्वाब में नहीं देखा, आंख से नहीं देखा, फिर भी खुशकिस्मत है। अल्लाह आपके इल्म में इजाफा फरमाए, मेरे मुताला को ताज़ा फरमाए। लिखा कि आदमी ने नबी को ख्वाब में देखा, लेकिन बेदार होने के बाद सुन्नत पर खड़ा नहीं है, ख्वाब देखने के बाद भी बदकिस्मत है, महरूम है।
एक आदमी ने अपनी आंख से नबी को देखा, अबू जहल था, नफरत से देखा, मोहब्बत से नहीं देखा, फिर भी बदकिस्मत है। और तीसरा आदमी है, नबी को देखा नहीं ख्वाब में, बेदारी में देखने का मौका नहीं मिला, लेकिन बेदारी के बाद ढूंढ ढूंढ करके सोने से पहले नबी की सुन्नत को जिंदा करता है, सोने के बाद बेदार होता है, ढूंढ ढूंढ करके नबी की सुन्नत को जिंदा करता है। ये आदमी खुशकिस्मत है, वो बदकिस्मत है, ये खुशकिस्मत है। हाथ उठाइए, वादा कीजिए, नाम तो बराबर लेंगे, काम भूल जाएंगे इंशाअल्लाह। शोर है हो गए दुनिया से मुसलमान हो, हम ये कहते हैं कि थे भी कहीं मुस्लिम मौजूद, हम ये कहते हैं कि वक्त में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हनूत, वज़ में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हनूत, ये मुसलमान है जिन्हें देख के शर्माए हो,
अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह, सुभान अल्लाह,
ये मुसलमान है जिन्हें देख के शर्माए हो, ये मुसलमान है कल्ब में सोज़ नहीं, रूह में एहसास नहीं, कल्ब में सोज़, कल्ब में सोज़ नहीं, रूह में एहसास नहीं, कल्ब में सोज़ नहीं, रूह में एहसास नहीं, कुछ भी पैगाम मोहम्मद का तुम्हें पास नहीं, कुछ भी पैगाम।
अल्लाह अल्लाह,
तीन पैगाम निकल गए बड़ी तेजी के साथ, और मैं घबरा गया था कि मगरिब के बाद से लेकर के जलसा चल रहा है, और जिस वक्त बैठने का है चरागी मुरादी, चराग अगरबत्ती मोमबत्ती जलाने के सिवा और कुछ नहीं है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि बिल्कुल पैमाना लबरेज है, सुनने के लिए लोग बेताब है, और ऐसा महसूस हो रहा है कि जलसा अभी शुरू हो रहा है। अल्लाह हमारे सुनाने को, आपके सुनने को बेहद कबूल फरमाए।
आमीन आमीन।
कुरान के हवाले से पैगाम है, इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। ये माइक देख रहे हैं, इसका कनेक्शन है जनरेटर से। ये लाइट देख रहे हैं, इसका कनेक्शन है जनरेटर से। जनरेटर में जब तक तेल है चल रहा है तो माइक भी काम करता है, लाइट भी काम करती है। लेकिन जहां तेल खत्म हुआ, जनरेटर बंद हुआ, तो माइक भी बंद हो जाएगा, लाइट भी बंद हो जाएगी। आप मदरसा आ जाइए, मदरसे में आप देखेंगे जब लाइट चली जाती है तो मोमबत्ती जला करके बच्चे फिर भी झूम झूम करके पढ़ते रहते हैं।
झूम झूम करके पढ़ते हैं। और उस्ताद को तरस आता है कि पसीना छूट रहा बच्चों का, तो ताड़ का पंखा लेकर के झेलते रहते। उनको पंखा झेलने में मजा आ रहा, बच्चे को झूम झूम करके पढ़ने में मजा आ रहा। नवाब साहब आए, मदरसे को देखा, कुरान से ताल्लुक बच्चे का देखा, उस्ताद का देखा, बड़ा खुश हुआ। 10,000 सोने के सिक्के निकाल करके उस्ताद के कदमों में डाल दिए। सुभान अल्लाह, ये इनाम मेरी तरफ से रखो। उस्ताद ने हाथ जोड़ करके कहा, कौन सा कारनामा किया था, इतना बड़ा इनाम देने की क्या जरूरत थी, हलो मेरा इनाम वापस करो और कल से इस मदरसे में नजर मत आना। तब ये सोचा कि कौन सी तवाज़ु किया कि सारा पैसा वापस हो रहा है। बोला कि तुम एक नंबर के दुनियादार हो, मैंने कुरान की खिदमत पर सिर्फ तुम्हें 10,000 दिए थे, तुमने इसको बहुत बड़ी दौलत समझा, तुम एक नंबर के दुनियादार हो। अगर दुनिया की सारी दौलत मैं तुम्हें इनाम में दे देता, कुरान के मुकाबले में ये दौलत कुछ नहीं।
अल्लाह।
एक मिसाल आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं। बच्चा आया पढ़ने के लिए, उस्ताद बीवी से खफा था और बीवी का गुस्सा बच्चे के ऊपर झाड़ दिया, सीने में जो घुसा मारा बच्चा वहीं मरा। उस्ताद को 10 साल सजा हुई और मदरसा हमेशा के लिए बंद हो गया। मदरसा हमेशा के लिए। आया बच्चा कुरान पढ़ने के लिए, उस्ताद को भी कदर नहीं, मदरसे वाले को भी कदर नहीं, बच्चे को मारा बुरी तरीके से, बच्चा भागा। और बाप को बच्चे की कदर नहीं कि कुरान पढ़ रहा है, इज्जत के और इकराम के साथ इसको रखना चाहिए। जब बाप के पास आया तो बाप ने अलग मारा। बच्चे ने देखा कि न मदरसे में इज्जत है न घर में इज्जत है, घर छोड़कर कहीं भागा। तीसरे नमूने को आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं। अमेरिका का अफसाना निगार है जॉर्ज बर्नार्ड शॉ, उसने लिखा कि इस्लाम से बढ़कर कोई दुनिया में मजहब नहीं है, लेकिन मुसलमान से ज्यादा बुरा आदमी कोई नहीं। लोगों ने कहा कि यह क्या बात है, एक तरफ तुम तो तारीफ कर रहे हो, दूसरी तरफ तुम तनकीद कर रहे हो। उसने सच्चाई बताई कि दुनिया की वाहिद कौम मुसलमान है जिसके पास अल्लाह का तोहफा, आसमानी तोहफा मौजूद है, लेकिन सबसे ज्यादा अगर कोई इस तोहफे से, कुरान के अमल से दूर है तो वो मुसलमान है। इसलिए इस्लाम सबसे अच्छा मजहब है, मुसलमान सबसे बुरी कौम है। एक बच्चा पानीपत में पढ़ने के लिए आया कारी अब्दुल रहमान साहब के पास। लोगों ने उसके खाने का इंतजाम नहीं किया। कारी साहब ने खड़े होकर के कहा, कुरान पढ़ रहा है, इज्जत करो, कुरान पढ़ने वाला बच्चा मामूली बच्चा नहीं है, अल्लाह के कलाम को सीने में महफूज रखेगा, खाने का इंतजाम कर दो, किसी ने खाना नहीं खिलाया। बच्चा जब मायूस होकर के मदरसे से जाने लगा तो हजरत ने कहा, बेटा जाने की जरूरत नहीं, खिलाने वाली जात वो है, ये मोहल्ले के लोग नहीं।
तुम पढ़ाई कुरान को पढ़ने में लग जाओ, खिलाने वाला वो है ऊपर बैठा। अगले ही दिन किसी के बाप का इंतकाल हो गया, वो दौड़ा दौड़ा आया, एक चिल्ला ईसाले सवाब के लिए खाना खिलाओ, मसला हल हो गया। जब 39 रोज हो गए, एक दिन बाकी रह गया, तो उस्ताद के पास बच्चा आया कि हजरत आप क्या होगा, एक दिन के बाद तो खाना बंद हो जाएगा, बेटा मसला हल कर देगा ऊपर वाला। मोहल्ले के दूसरे आदमी का विकेट गिर गया, उसका बेटा दौड़ा दौड़ा आया, कहा एक चिल्ले का मसला हल। जब 39 रोज हो गए दूसरे चिल्ले के, तो बच्चा फिर घबरा रहा है। उस्ताद ने कहा बेटा घबराने की जरूरत नहीं है, खिलाने वाली जात ऊपर है। तीसरे का विकेट गिर गया। अब हर चिल्ले पर एक आदमी का विकेट गिर रहा है, तो मोहल्ले के सारे के सारे लोग कारी साहब के पास आ गए, हजरत ये क्या हो रहा है, हर चिल्ले पर एक आदमी का इंतकाल हो जाता। कहा तुम्हारे मदरसे में जो ये राक्षस आया है ये पूरे मोहल्ले को खा जाएगा, जल्दी से इसके खाने का इंतजाम करो। हाथ उठाइए, वादा कीजिए, बेवकूफ मदरसे में और अकलमंद स्कूल में हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। बेवकूफ मदरसे में और अकलमंद स्कूल में आप लोग कहाँ हैं? ताकों में सजाया जाता हूँ, आँखों से लगाया जाता हूँ, ताकों में सजाया जाता हूँ, आँखों से लगाया जाता हूँ, तावीज़ बनाया जाता हूँ, धो धो के पिलाया जाता हूँ।
हाय हाय क्या कहना,
जब कौल कसम लेने के लिए, जब कौल कसम लेने के लिए तकरार की नौबत आती है, तब मेरी जरूरत पड़ती है, हाथों पे उठाया जाता हूँ। तब मेरी जरूरत पड़ती है, हाथों पे उठाया जाता हूँ। छोटे छोटे बच्चे आपके साथ जाग रहे हैं, मैं दिल से दुआ करता हूँ, ये जलसा है, कबूलियत की घड़ी में पहुंच गया है। अल्लाह आपके बच्चे के हाल को खुशहाल फरमाए, मुस्तकबिल को रोशन फरमाए। सुनने के लिए तैयार है?
आमीन
बच्चों के लिए हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह।
इंशाअल्लाह।
सब काम पहले होगा, निकाह बाद में करेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। बीवी का मुंह नहीं देखेंगे, बाल बच्चा कहां से आए। ध्यान से सुनिएगा, तेजी के साथ निकल जाएगा। इल्म के हवाले से पैगाम है, 3 मिनट में गुजर जाएगा। 20 साल के लिए घर से बाहर जा रहा है, 30,000 रुपया बीवी को दे करके जा रहा कि 20 साल के बाद लौटूंगा। जब 20 साल के बाद लौट करके आया तो कहा वो मेरा पैसा कहां? तो कहा कि मैंने वो सारा पैसा तुम्हारे बेटे की तालीम पर खर्च कर दिया, अब तुम फैसला करो कि बेटा लोगे, बेटे की तालीम लोगे या पैसा लोगे। बीवी का सर चूम करके कहा मुबारक हो, मैंने तुम्हें सोना दिया था, तुमने हीरा वापस किया, मुबारक हो। सुभान अल्लाह।
दो भाई मिस्र में, एक भाई गवर्नर है, दूसरा भाई आलिम। तो कुर्सी पर बैठ करके जो भाई गवर्नर था वो अपने आलिम भाई को ताना मार रहा था, तुम वहीं का वहीं हो, हम कहां से कहां चले गए, ऊपर चले गए। तो उस भाई का जवाब सुनो, उसने कहा कि तुमको कारून की मीरास माल मिली और मुझको नबी की मीरास इल्म मिला, अब बताओ कि तुम कहां हो, हम कहां। एक हट्ठा कट्ठा उल्लू का पट्ठा खलीफा पहलवान बाप से बोला, इजाजत दो मैं बाहर से कमा करके ला रहा हूं, लूट करके लाऊंगा, कूट करके बैठ करके खाऊंगा। तो बाप बोला कि बेटा जाओ, 100 मरतबा जाओ बाहर, लेकिन तुम पैसा कमा करके नहीं ला सको। पैसा 5 आदमियों के लिए है, इस दुनिया की इज्जत 5 आदमियों के लिए है, और उनमें तुम्हारा नाम नहीं है, तुम पहलवान हो, इसके अलावा कुछ नहीं हो। जो बादशाह कुर्सी पर बैठ करके हुकूमत करता है दुनिया में, उसके लिए इज्जत है। जो आदमी अपने पैसे से तिजारत करता है उसके लिए इस दुनिया में इज्जत है। जो आदमी खूबसूरत है, खूबसूरत है, उसके लिए दुनिया में इज्जत है। और जिसके पास इल्म है, जिसके पास हुनर है, दुनिया में वही बाइज्जत है, उसके बाद तो गुलामी मुकद्दर है। आप अपने बच्चे पर 3 एहसान करते हैं, इसको ध्यान से नोट कीजिएगा। तजर्बात में इस बात को लिखा है, और मेरी दाढ़ी कच्ची है तजर्बा बताने के लिए, लेकिन किताब में लिखा है। आप अपने बच्चे को अच्छा खाना खिलाते हैं, बच्चे भूल जाएंगे, याद नहीं। आप अपने बच्चे को कपड़ा अच्छा से अच्छा पहनाते हैं, बच्चे भूल जाएंगे, याद नहीं। आप अपने बच्चे के लिए अच्छा से अच्छा मकान बना रहे हैं, जब उसका दौर आएगा तो आपका बनाया हुआ मकान मकबरा बन जाएगा, उजाड़ करके फेंक देंगे, शीश महल बनाएंगे। आपका कोई एहसान याद नहीं रखेगा, लेकिन एक एहसान कर दीजिए, जिंदगी भर बच्चे आपको याद रखेंगे, कभी नहीं भूलेंगे। आप पढ़े लिखे नहीं हैं, जाहिल हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, अपने बच्चे को पढ़ा लिखा दीजिए, जिंदगी भर एहसान याद रखेंगे। बादशाह कुर्सी पर बैठा हुआ, बगल में वजीर है। वजीर से कहा तुम्हारा बाप कहाँ है? कहा वो जो सामने जूते को लाठी में बांध करके कंबल ओढ़े हुए और फटी हुई लुंगी में खड़ा है, वही मेरा बाप है। क्या इतना बड़ा उल्लू का पट्टा तुम्हारा बाप है? ये बेवकूफ गधा तुम्हारा बाप है? ये नालायक और जाहिल गंवार ये तुम्हारा बाप है? तो वजीर ने कहा मेरा बाप बेवकूफ नहीं है, बेवकूफ तो मेरा दादा था। मेरा बाप गधा नहीं है, गधा तो मेरा दादा था। मेरे बाप को पढ़ाया लिखाया नहीं। मेरा बाप अगर बेवकूफ होता तो खुद जाहिल रह करके मुझे पढ़ा लिखा करके तुम्हारे बराबर की कुर्सी का मालिक नहीं बनाता।
हाथ उठाइए, वादा कीजिए, फाका करेंगे, सर पर कफन बांधेंगे, औकात को दाव पे लगा देंगे, लेकिन अपने बच्चे को जाहिल नहीं रहने देंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। इल्म की दौलत है ऐसी लाज़वाल, जिसके आगे गंज कारो पाईमाल। इल्म की दौलत है ऐसी लाज़वाल, जिसके आगे गंज कारो पाईमाल। इल्म की दौलत है ऐसी लाज़वाल, जिसके आगे गंज कारो पाईमाल। इल्म से इंसान पाता है तमीज़, इल्म से है आदमी हर दिल अजीज। दुनिया और आखिरत के हवाले से मेरा पैगाम, आधा जलसा निकल चुका है, आधा जलसा बाकी है। हाथी पास हो चुका है, सिर्फ तुम फंसी हुई है। इंशाअल्लाह मोहब्बत से सुनेंगे तो वो भी पास हो जाएंगे। सुनने के लिए तैयार है? हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। ध्यान से सुनिएगा, तेजी के साथ निकल जाएगा। आपकी उम्र अगर 30 साल है तो आप नौजवान हैं, नौजवान। अगर आपकी उम्र 40 साल है तो आप नौजवान नहीं, आप जवान हैं। नौजवानी खत्म हो गई। 40 साल में जैसे पहुंचे आप जवान हुए, और जैसे ही 50 में पहुंचे अब नौजवान भी नहीं, जवान भी नहीं, अधेड़ हुए। और जैसे ही 50 पर एक साल का इजाफा हुआ, अब यहां आप अधेड़ भी नहीं है, जवान भी नहीं है, नौजवान भी नहीं है, बूढ़ों की सफ में चले गए। दुनिया कितनी छोटी है दिखाने के लिए जा रहा है। एक साल में कितने घंटे होते हैं? 8760 घंटे होते हैं एक साल। 12 महीने जो हमारे गुजर रहे हैं एक साल में, इसके कितने घंटे बन रहे हैं? 8760 घंटे बनते हैं। अगर आप 8 घंटे सोते थे हर दिन, तो आपकी जिंदगी के कितने घंटे निकल गए? 2940 20 घंटे निकल गए। 2920 घंटे आपके निकल गए सोने में। अब बचे कितने? अगर आप 16 घंटा जागते थे तो आपके बचे कितने? 5840 घंटे। 5840 घंटे आपके बचे। अब तकिया पर जब आपका सर जाए तो आपको देखना है कि मैंने ये जिंदगी कहां आबाद किया, कहां बर्बाद किया। दूसरे नमूने को बहुत ध्यान से सुनिएगा, तेजी के साथ निकल जाए। हेनरी फोर्ड नाम का इतना बड़ा मालदार दुनिया में है, उतना बड़ा मालदार कोई नहीं। फोर्ड कंपनी आज भी मौजूद है। इतना बड़ा मालदार था, वो कहता था कि मेरे पास इतना पैसा है, मैं 10 मुल्क को अपने पैसे से खरीद सकता हूं। 10 मुल्क को अपने पैसे से खरीद सकता हूं। जानते उसकी मौत कैसे हुई? बीमार पड़ गया तो डॉक्टर ने कहा सिर्फ दवाई खानी पड़ेगी, रोटी नहीं खा सकता।
उसने रिवाल्वर निकाल करके सर पर गोली ठोक दिया। उसने वसीयत में लिखा, लोग कहते हैं कि दुनिया की दौलत से बहुत बड़ा फायदा होता है, मैं समझता हूं कि कोई फायदा नहीं इस दौलत का जिससे मैं 10 मुल्क को खरीद सकता था, लेकिन इस दौलत ने मुझे 2 वक्त की रोटी से महरूम कर दिया। एक मिसाल है, पैगाम खत्म करता हूं। मौलाना रूमी ने लिखा है, अंगूर का कीड़ा अंगूर खाने के लिए निकला उड़ीसा। वो सोचा कि अंगूर खाने का मजा कैसा होता है। वो चलता गया, चलता गया, चलता गया, अंगूर के बाग में जब वो पहुंचा, अभी वो पत्ते ही पर आया था, पत्ते को चाटना शुरू किया, अंगूर समझ करके उसका पेट इंडिया गेट हो गया, फट गया, मर गया। मौलाना रूमी ने लिखा कि पत्ता को अंगूर समझ करके चाट गया, उसमें मौत भी हो गई, तबाह बर्बाद हो गया। दुनिया में फंस करके आदमी दुनिया को सब कुछ समझ कर बैठा और अल्लाह की जन्नत और उसकी नेमत से महरूम हो गया। जैसे वो बदकिस्मत कीड़ा था, वैसे ये मुसलमान। हाथ उठाइए, वादा कीजिए, मौत से पहले मौत की तैयारी करेंगे इंशाअल्लाह। जवानी में सोएंगे, बुढ़ापे में जागेंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह।